Hey guys, welcome back to my channel it's English time. So अभी हम एक टॉपिक कर रहे हैं जिसका नाम है Common Mistakes in English, जो यूजुअली लोग अपने स्पीकिंग में या writing में करते हैं। Common Mistakes होती हैं जो मोस्टली लोग करते हैं। उन मिस्टेक्स को कैसे ठीक कर सकते हैं और क्या मिस्टेक्स होती हैं उसमें, उसको ठीक करके आज मैं आपको बताने वाली हूँ। इस टॉपिक का एक वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, आप मेरे चैनल में जाके वहाँ से देख सकते हैं और आपको साथ में डिस्क्रिप्शन में भी नीचे लिंक दे दिया जाएगा। तो अब हम करते हैं इसी टॉपिक का सेकंड पार्ट। सबसे पहले है मेंशन नॉट सर। हम कहते हैं मेंशन नॉट, लेकिन उसको सही तरीके से कहेंगे don't mention it sir. Don't mention it sir. You will sorry you like dance with me. हम कहते हैं you like dance with me, लेकिन उसे बोलते हैं हम would you like to dance with me. क्या आप मेरे साथ डांस करना चाहेंगे को हम बोलते हैं would you like to dance with me. I saw a dream last night. जब एक रात पहले हम कोई ड्रीम देखते हैं तो लोग कहते हैं I saw a dream last night, लेकिन वो गलत होता है। हम कहते हैं I had a dream last night. I had a dream last night. He has white hairs. किसी के बाल सफ़ेद हैं तो लोग बोलते हैं ही हैज़ वाइट हेयर्स, क्योंकि सफ़ेद को हम english में वाइट बोलते हैं, लेकिन ये गलत होता है। हमें कहना चाहिए he has grey hairs. He has grey hairs, क्योंकि english में हम सफ़ेद बाल को बोलते हैं grey hairs. Me and Ravi live here. Me and Ravi live here. जब दो लोगों की बात करते हैं हम और उसमें हम भी इंक्लूडेड होते हैं तो हम अपने आप को पहले नहीं रखते हैं, हम दूसरे वाले बंदे को पहले रखते हैं। तो हमें कहना चाहिए Ravi and I live here. Me and Ravi live here गलत सेंटेंस होता है, Ravi and I live here सही सेंटेंस होता है। हमें अपने आप को बाद में रखना चाहिए और दूसरे बंदे का नाम हमें पहले लगाना चाहिए। Do you know what is it, wrong sentence होता है ये। इसे हमें कहना चाहिए do you know what it is. Do you know what it is. Is it गलत होता है, इट इज़ सही होता है। ही डिडेंट न्यू हर, ये रॉन्ग सेंटेंस है क्योंकि डिड के साथ हम हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं, सेकेंड या थर्ड फॉर्म नहीं आता। डिड जो है हम लगाते पास्ट टेंस में है, दैट्स करेक्ट, लेकिन डिड के साथ हम हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ करते हैं, इसीलिए सेंटेंस का सही प्रोनाउंसिएशन होगा he did not know her. He did not know her. They cooked the dinner themselves. They cooked the dinner themselves. अब यहाँ पे मिस्टेक ये है कि देम सेल्फ जो है वो दे के साथ यूज़ नहीं होता है, क्योंकि दे प्लूरल है, इसीलिए हम देम सेल्फ की जगह देम सेल्व्स लगाते हैं, which means the sentence will be they cooked the dinner themselves. उन्होंने अपने आप खाना बनाया। They cooked the dinner themselves.
It is more hot now is a wrong sentence, we should say it's hotter now. अब ज़्यादा गर्म है तो हम कहेंगे it's hotter now. She said me that she liked you is a wrong sentence, we should say she told me that she liked you. ये kind of reported speech type of sentence आ जाता है कि उसने मुझे बताया था कि वो तुम्हें लाइक करती है, तो हमें कहना चाहिए she told me, उसने हमें बताया था that she liked you, कि वो तुम्हें पसंद करती है। How many childrens you have, wrong sentence है। इसमें मिस्टेक ये है कि हमने यहाँ पे चिल्ड्रंस लिखा है, क्योंकि चिल्ड्रन जो है वो प्लूरल होता है, चिल्ड्रन का और प्लूरल हम चिल्ड्रंस नहीं करते। चाइल्ड मीन्स एक बच्चा एंड चिल्ड्रन मीन्स बहुत सारे बच्चे, तो चिल्ड्रन खुद ही एक प्लूरल फॉर्म में है, इसीलिए हम उसके साथ एस नहीं लगाते हैं। सो, हमें सही सेंटेंस बोलना होता है how many children do you have, how many children do you have, आपके कितने बच्चे हैं। He returned back to his home, ये रॉन्ग सेंटेंस है। इसमें मिस्टेक ये है कि हमने रिटर्न्ड के साथ बैक लगाया है, क्योंकि रिटर्न का मतलब होता है दोबारा, तो इसीलिए हम उसके साथ बैक वर्ड यूज़ नहीं करते हैं। तो हमें कहना चाहिए he returned to his home, he returned to his home. Marriage anniversary नहीं होता है, वेडिंग एनिवर्सरी होता है। मैरिज एनिवर्सरी नहीं होता है, वेडिंग एनिवर्सरी होता है। I need to go to home, wrong sentence होता है, सही है I need to go home, I need to go home. Of course word दोनों सेम है, लेकिन ऑफ और कोर्स में स्पेस आता है। ऑफ कोर्स में हमेशा हम स्पेस लगाते हैं। योर गुड नेम हम नहीं कहना चाहिए, हमें हमें कहना चाहिए योर नेम, बिकॉज नेम जो होते हैं किसी के, सबके, वो अच्छे ही होते हैं, इसलिए हमें हमेशा योर गुड नेम नहीं कहना चाहिए, हमें कहना चाहिए योर नेम प्लीज़ या your name. One of my friend, ये रॉन्ग सेंटेंस है। One of my friends is a correct, because one of my friend का मतलब हुआ मेरे दोस्त में से एक। अब एक दोस्त में से ही एक तो नहीं हो सकता, बहुत सारे दोस्तों में से एक की बात कर सकते हैं हम, तो बहुत सारे दोस्तों के लिए हमें फ्रेंड्स लगाना होता है, इसीलिए हमें सही प्रोनाउंसिएशन जो है वो होती है one of my friends. I didn't knew it, इसमें भी सेम वही मिस्टेक है, डिड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाई है, सॉरी सेकंड फॉर्म लगाई है, लेकिन यहाँ पे डिड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, तो सही सेंटेंस होगा I didn't know it. Thanks God नहीं कहना चाहिए, हमें कहना चाहिए थैंक गॉड। थैंक्स गॉड गलत है, थैंक गॉड सही सेंटेंस है। यू एंड मी नहीं होता है, यू एंड आई होता है। यू एंड मी गलत है, यू एंड आई होता है।
इंडिया हैव, इस तरह से हम बहुत सारे लोग हैं जो सेंटेंस स्टार्ट करते हैं इंडिया हैव, लेकिन ये गलत है। इंडिया के साथ हम हैज़ लगाते हैं क्योंकि इंडिया जो है एक प्रॉपर नाउन है और वो एक सिंगल कंट्री है। इंडिया के नाम की कोई दूसरी कंट्री नहीं है, वो एक ही है। इसीलिए हम इंडिया के साथ हैज़ लगाते हैं क्योंकि हमेशा सिंगुलर के साथ हम हैज़ का यूज़ करते हैं। इसीलिए कोई भी कंट्री हो, कोई भी स्टेट हो, उसके साथ हम हमेशा हैज़ का यूज़ ही करते हैं। यू आर हैप्पी, ये गलत है क्योंकि यू आर हैप्पी एक सिंपल सेंटेंस हो गया, इसके साथ हम क्वेश्चन मार्क यूज़ नहीं कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको किसी से पूछना है कि आप खुश हो तो आप कहोगे आर यू हैप्पी, क्या आप खुश हो। आर यू हैप्पी का मतलब हो गया आप खुश हो, मीन्स क्वेश्चन पूछ रहे हैं। यू आर हैप्पी का मतलब होता है कि आपने बताया है कि आप खुश हो, लेकिन हमें अगर क्वेश्चन पूछना है तो हम कहेंगे are you happy. Maria is married with a doctor, ये रॉन्ग होता है, सही होता है Maria is married to a doctor. Maria is married with a doctor नहीं होता है, टू अ डॉक्टर होता है कि उससे शादी हुई है। विद का मतलब हो गया किसी के साथ, मीन्स उन दोनों की एक साथ कहीं शादी हो रही थी, दोनों की अलग अलग, लेकिन उन दोनों की आपस में हुई है, तो इसीलिए हम हमेशा कहते हैं Maria is married to a doctor. बहुत लोग हैं विद यूज़ करते हैं लेकिन वो गलत होता है, हमें कहना चाहिए to a doctor. When I was small नहीं बोलना चाहिए, हमें कहना चाहिए व्हेन आई वॉज यंग. जब आप छोटे थे उसको हम स्मॉल नहीं बोलेंगे, यहाँ पे हम बोलेंगे यंग, जब आप एक जवान थे या बहुत छोटे थे तब। Do you like a glass of water, इसे हमें कहना चाहिए would you like a glass of water, क्या आप पानी लेना पसंद करेंगे को हम कहेंगे would you like a glass of water. The house isn't enough big, ये गलत होता है, सही तरीके से हमें कहना है तो हम कहेंगे the house isn't big enough. Enough big नहीं कहते, बिग इनफ कहते हैं, तो इसीलिए सही सेंटेंस होगा the house isn't big enough. My flight departs in eight sorry five A M, ये रॉन्ग है। My flight departs at five A M, क्योंकि टाइम के साथ हम इन का यूज़ नहीं करते हैं, टाइम के साथ हम हमेशा एट का यूज़ करते हैं, इसीलिए हम कहेंगे my flight departs at five A M, क्योंकि हम कहते हैं हिंदी में कि पाँच बजे फ़्लाइट डिपार्ट करेगी, हम पाँच बजने बजे में नहीं बोलते हैं। सो, ये थे कुछ Common Mistakes जो यूजुअली लोग करते हैं। आई होप कि इस वीडियो को देखने के बाद आप लोगों को समझ में आ गया होगा टॉपिक और अब ये मिस्टेक्स दोबारा आप लोग नहीं करेंगे। मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ उसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए अगर अभी तक आपने नहीं किया है, और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए। Till then, bye bye.